हेलो बच्चों, जैसा कि अभी आपने देखा कि लेवल वन लेवल वन के क्वेश्चन हो चुके हैं, लेवल टू की ऑलवेज अब ऐसा ही होगा, लेवल वन की अलग वीडियो होगी, लेवल टू की अलग होगी, थ्री की जब लेवल वन और लेवल टू की सारी टाइप कंप्लीट हो जाएंगी तब लेवल थ्री कराऊंगा। अब लेवल टू पर कैसे कैसे क्वेश्चन पूछता है, आइए जरा, क्वेश्चन नहीं, अब स्टेटमेंट बोलूंगा मैं, आपको उसका आंसर देना है। क्या होगा पहला क्वेश्चन बच्चा, ए शॉपकीपर, एक दुकानदार कोई वस्तु एक दुकानदार कोई वस्तु एक हजार अस्सी रुपए की बेचता है, एक दुकानदार कोई वस्तु एक हजार अस्सी रुपए की बेचता है तो उसका प्रॉफिट परसेंटेज साढ़े बारह परसेंट आता है, तो उसका प्रॉफिट परसेंटेज साढ़े बारह परसेंट आता है, तो कॉस्ट प्राइस क्या होगा। अब दरअसल आपके पास आ गई फ्रैक्शन, फ्रैक्शन कुछ और भी हटकर बोलेंगे, बातें करेंगे। अब आपके पास फ्रैक्शन आ गई जैसे साढ़े बारह परसेंट, अब सौ लिखेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो अब बच्चा कुछ एक फ्रैक्शन आपको याद रखनी होंगी। कैसे वो फ्रैक्शन याद रखनी होंगी सुनो, देखो किसी भी परसेंटेज की फ्रैक्शन, जैसे x percent है बच्चा, इसकी फ्रैक्शन बनाऊंगा तो x बटे सौ, जैसे बीस परसेंट है इसकी फ्रैक्शन बनाऊंगा तो बीस कितने में से, सौ में से। जैसे ऊपर ऊपर तीस परसेंट है तो तीस कितने में से, सौ में से। तो ये आपकी फ्रैक्शन ये दो बटा दस, ये तीन बटा दस बन गई। ऐसे ही साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन होती है बच्चा साढ़े बारह बटे सौ, यानी ये होती है बच्चा वन बाई एट। चौदह सही दो बटा सात परसेंट की फ्रैक्शन होती है, सौ से डिवाइड करोगे तो एक बटा सात। ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटा नौ। सोलह सही दो बटा तीन परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटा छह। तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटा तीन। ऐसी बहुत सारी फ्रैक्शन होती है जो आपको याद होनी चाहिए और याद होंगी भी आप लोगों को, सीख लेना। और बनानी भी, अगर याद नहीं भी है तो बनानी सिखा दी भाई, जो भी परसेंटेज दे रखी है उसको सौ से डिवाइड कर दो, आपके पास फ्रैक्शन बन जाएंगे। अब ये फ्रैक्शन बनाने से फायदा क्या होगा, ध्यान से सुनो, ये फ्रैक्शन बनाने का क्या फायदा होगा सुनो। मैंने आपको बताया था कॉस्ट प्राइस ऊपर नीचे आपकी मर्जी, कहीं भी लो, नीचे सेलिंग प्राइस। देखो भाई साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन क्या हो गई, एक बटा आठ, ये देखो, यानी आठ रुपए पर, हर आठ रुपए पर एक रुपए का प्रॉफिट। यानी अगर कॉस्ट प्राइस आठ है तो सेलिंग प्राइस कितना होगा, नौ। आठ पर एक रुपए का प्रॉफिट तो सेलिंग प्राइस आ गया नौ, नौ सेलिंग प्राइस हो गया भाई, नौ सेलिंग प्राइस हो गया। और सेलिंग प्राइस आपको दे रखा था एक हजार अस्सी, तो C P upon one zero eight zero बराबर आठ बटे नौ, तो यहां पर C P is equal to आठ बटे नौ गुना एक हजार अस्सी, तो इसको काटेंगे वन टू जीरो, तो कॉस्ट प्राइस आ जाएगा नाइन सिक्सटी। तो आपका कॉस्ट प्राइस आ जाएगा नाइन सिक्सटी, नौ सौ साठ आपके पास आपका आंसर हो जाएगा, आपके पास आपका आंसर हो जाएगा। अदरवाइज सुनो सुनो, अगर आप स्मार्ट वर्क करना चाहते हैं, स्मार्ट वर्क करना चाहते हैं, आप सोल्व करना ही नहीं चाहते क्वेश्चन, साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन मान लो ऑप्शन दे रखे हैं आपके, वो आपको ऑप्शन दे रखा है नौ सौ, नौ सौ पच्चीस, नौ सौ साठ जो आंसर था, और भी दे रखे हैं। आपको इनमें से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि आपका आंसर कौन सा होने वाला है। तो सुनो जरा ध्यान से, ध्यान से समझना बच्चा। साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन क्या बनी, एक बटा आठ, यानी जो आपका कॉस्ट प्राइस होगा ना, ध्यान से सुन लेना, जो आपका कॉस्ट प्राइस होगा वो आठ से भाग होगा। क्या ये नंबर आठ से भाग होता है? देकर देखो जरा, नहीं होता। क्या ये नंबर आठ से भाग होगा? नहीं, ये तो ओड नंबर है, ओड नंबर कभी भी इवन से भाग नहीं हो सकता। तो इसका मतलब दो रिजेक्ट कर चुके हैं। क्या ये आठ से भाग होगा? भाग देकर देख लो, बिल्कुल होगा। तो ये आपका आंसर आ गया, सोल्व करने की जरूरत ही नहीं थी। मान लो मेरे को सेलिंग प्राइस निकालना होता, नौ आठ रुपए पर एक रुपए का प्रॉफिट, यानी सेलिंग प्राइस कितना आ गया नौ, यानी आपका आंसर नौ का मल्टीपल होगा। That's all, आपका क्वेश्चन हो गया। ठीक है, इस बार ध्यान से सुनना, मैं ऑप्शन भी दूंगा, मैं आप लोगों को ऑप्शन भी दूंगा बच्चा, आंसर देना कोशिश करना बिना पेन के आप आंसर दे पाए। ये है लेवल टू, ऐसे समझाना होता है लेवल टू। ध्यान से देखो, ध्यान से समझो बच्चा। क्या <coughs> selling price of an article, selling price of an article is nine sixty. किसी वस्तु का विक्रय मूल्य नौ सौ साठ है। ऑप्शन डाल देता हूं, पहले पहले ऑप्शन डाल देता हूं बच्चा। आ, पहला ऑप्शन आठ सौ, दूसरा ऑप्शन सात सौ साठ, तीसरा ऑप्शन आठ सौ चालीस, चौथा ऑप्शन आठ सौ पचास। सुनो, selling price of an article is nine sixty and profit percentage is fourteen two by seven percent. Find cost price. तो बताओ कॉस्ट प्राइस क्या होगा? फाइंड कॉस्ट प्राइस आपको बताना है। ये आठ सौ पचास है, नीचे छिप गया है, आप देख लेना। आपको बताना है बच्चा कॉस्ट प्राइस क्या होगा, find cost price. Cost price की वैल्यू क्या होगी, आपको ये चीज बतानी है। आओ जरा बच्चा, मैं पहले क्वेश्चन सोल्व नहीं करूंगा, ध्यान से सुनना। फोर्टीन टू बाई सेवन परसेंट की फ्रैक्शन बनाऊंगा। ये देखो चौदह से ही दो बटा सात परसेंट की फ्रैक्शन बन गई एक बटा सात, और नीचे वाली वैल्यू क्या होती है, कॉस्ट प्राइस, यानी जो आपका आंसर होगा ना, कॉस्ट प्राइस ही तो निकालना था आपको, यानी जो आपका आंसर होगा वो सात से डिवाइड होता होगा। क्या ये सात से डिवाइड होता है? नहीं होता। क्या ये सात से डिवाइड होता है? नहीं होता। क्या ये सात से डिवाइड होता है? नहीं होता। सिर्फ एक ऑप्शन बच गया, ये ऑप्शन सात से डिवाइड होता है, यही आपका आंसर आ गया। ये तो हुआ स्मार्ट वर्क। अगर कोई सोल्यूशन चाहता है, जी सर सोल्यूशन दे दो, आइए जरा सोल्यूशन दे देता हूं। सुनो, कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस, सात पर एक रुपये प्रॉफिट यानी आठ। अब आपको सेलिंग प्राइस नौ सौ साठ दे रखा था, C P upon nine sixty is equal to seven upon eight, तो C P is equal to सात बटे आठ गुना नौ सौ साठ, ये वैल्यू इससे कट जाएगी वन टू जीरो, तो सी पी आ जाएगा आपके पास आठ सौ चालीस, तो आपका कॉस्ट प्राइस आ जाएगा आठ सौ चालीस। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को शेयर कर दो, ज़्यादा अच्छी होगी, ज़्यादा अच्छी बातें होंगी। ये छोटी छोटी बातें आपको आपके अंदर इतना निखार लेकर आ जाएंगी बहुत ज़्यादा। तो आपका आंसर आ जाएगा आठ सौ चालीस। डायरेक्ट क्वेश्चन कैसे होता है वो भी सिखा दिया, सोल्यूशन कैसे होता है वो भी बता दिया। Basic video one class one जरूर देख कर आना भाई, ये ध्यान रखना, क्लास वन जरूर देख के आना, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है बच्चा। सुनो, ये हो गया क्वेश्चन। अब आते हैं बेहतरीन क्वेश्चन पर। सुनो, अब और ज्यादा अच्छे क्वेश्चनों पर आते हैं भाई। जी मास्टर जी और ज्यादा अच्छे लेकर आओ, और ज्यादा अच्छा लेकर आऊंगा भाई। सुनो जरा, समझो जरा, देखो जरा, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन में क्या क्या पूछता है, क्या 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 और करता है। दो क्वेश्चन और लूंगा फिर चलते हैं ध्यान से बच्चा। एक आदमी एक आदमी चलिए क्वेश्चन बनाता हूं, टक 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 टक, ठीक है आओ। एक आदमी कोई वस्तु छह सौ चालीस रुपए में बेचता है। एक आदमी कोई वस्तु छह सौ चालीस रुपए में बेचता है तो उसका हानि प्रतिशत बीस परसेंट आता है। तो उसका हानि प्रतिशत बीस परसेंट आता है। Then his loss percentage become twenty percent. तो उसका हानि प्रतिशत बीस परसेंट आता है। फाइन, अब आया क्वेश्चन, सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य, लॉस हानि विक्रय मूल्य। Find selling price of article, वस्तु का विक्रय मूल्य बताएं, when he want, जब वो चालीस परसेंट का प्रॉफिट चाहे, जब वो चालीस परसेंट का प्रॉफिट चाहे। Find selling price of the article, वस्तु का विक्रय मूल्य बताना है जब वो चालीस परसेंट का प्रॉफिट चाहे। अब आ गया क्वेश्चन जबरदस्त बच्चा। अब देखो, अब ध्यान से समझो। अब बच्चा कॉस्ट प्राइस नहीं निकालना, फंस गए ना। आओ जरा, नहीं फंसने दूंगा यार, ओड़ी नाम में लग्जरी है। ध्यान से सुनो, ध्यान से समझो भाई। कॉस्ट प्राइस हम कितना मानते हैं, सौ।
तो पहले वाला सेलिंग प्राइस और अब वाला सेलिंग प्राइस जो हमें निकालना है और जो हमें गिवन है, हमें गिवन है बीस परसेंट के लॉस वाला, तो सौ पर अगर बीस परसेंट का लॉस होगा तो सेलिंग प्राइस कितना आएगा, अस्सी। अब मेरे को क्या निकालना है, बीस परसेंट के प्रॉफिट वाला, चालीस परसेंट के प्रॉफिट वाला, तो अब वाला सेलिंग प्राइस कितना आ जाएगा, एक सौ चालीस। तो अब देखो पहले वाला selling price, first selling price छह सौ चालीस दे, दे रखा था, छह सौ चालीस बटे S P two is equal to eighty upon one forty, ये कट गया। तो भाई क्रॉस मल्टीप्लाई जब मैं कर दूंगा तो छह सौ चालीस, चौदह ऊपर गया, आठ नीचे आ गया और एस पी टू, तो ये अस्सी, तो ये आ गया ग्यारह बीस। तो अब जो सेलिंग प्राइस होना चाहिए वो सेलिंग प्राइस होना चाहिए बच्चा ग्यारह बीस। आपका अब जो सेलिंग प्राइस होना चाहिए, जो चालीस परसेंट के प्रॉफिट वाला होना चाहिए, वो होना चाहिए ग्यारह बीस। ऐसा क्वेश्चन जबरदस्त क्वेश्चन पूछता है। ये चीज समझो, आपको गिवन क्या है और निकालना क्या है। गिवन ऊपर लिख लो, बना लो ना नोट्स, गिवन ऊपर लिख लो और जो फाइंड करना है वो नीचे। मान लो आपको कॉस्ट प्राइस गिवन है तो कॉस्ट प्राइस ऊपर लिख लिया, सेलिंग प्राइस गिवन है सेलिंग प्राइस लिख लिया, जो निकालना है वो नीचे, और उसकी परसेंटेज वाली बातें इस साइड लिख लो। इस साइड एब्सोल्यूट वैल्यू रुपए और इस साइड परसेंटेज, हो गया क्वेश्चन, प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। अब जरा ध्यान से ध्यान से जवाब दे दीजिए। एक क्वेश्चन दे रहा हूं बड़ा बेहतरीन, इसी पर, इसी की तर्ज पर ध्यान से बताना भाई। देखो, a person sell their article, a person sell their article for rupees nine thirty, then his loss percentage। एक आदमी कोई वस्तु नौ सौ तीस रुपए में बेचता है, दोबारा से सुन लेना, एक आदमी कोई वस्तु नौ सौ तीस रुपए में बेचता है, कोई वस्तु नौ सौ तीस रुपए में बेचता है तो उसकी हानि अट्ठाईस परसेंट की होती है, तो उसकी हानि अट्ठाईस परसेंट की होती है। Find selling price of the article, selling price यानी विक्रय मूल्य, वस्तु का विक्रय मूल्य बताएं कब, जब उसे बीस परसेंट का प्रॉफिट हो।
यानी बीस परसेंट के लाभ कमाने के लिए उसे वो कितने में बेचनी होगी। पहले नौ सौ तीस में बेचने पर अट्ठाईस का लॉस हो गया, तो बीस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए वो वस्तु कितने में बेचनी होगी ये आपको बताना है। बीस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए वो वस्तु कितने रुपए में बेचनी होगी, कितने रुपए में बेचनी होगी, आओ जरा समझो। पता कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस मैं मान लूं सौ, ध्यान से ट्राई कर लीजिए, मैं आपको दे सकता हूं पंद्रह सेकंड दे सकता हूं भाई, इससे ज्यादा नहीं। जल्दी कमेंट कर दीजिए, पंद्रह सेकंड, फिर मैं भी चलता हूं, आप भी चलेंगे। जल्दी बच्चा, कोई टाइम वेस्ट नहीं, पढ़ाई पढ़ाई और पढ़ाई। पांच सेकंड, चार, तीन, दो, एक। वेल डन बच्चा, कुछ एक के आंसर भी आ गए हैं, बहुत अच्छे। आओ जरा, तो पहले वाला सेलिंग प्राइस और अब वाला सेलिंग प्राइस भाई, पहले अट्ठाईस का लॉस यानी बहत्तर और अब बीस का प्रॉफिट यानी एक सौ बीस, तो यानी नौ सौ तीस divide by S P two, तो बहत्तर बटे एक सौ बीस, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, नौ सौ तीस, एक सौ बीस ऊपर और बहत्तर नीचे, एस पी टू, तो पांच तीन थ्री वन जीरो, तो एस पी टू बराबर जीरो पांच पंद्रह, पंद्रह सौ पचास आपका आंसर आ जाएगा। That's all. ऐसे क्वेश्चन को कर सकते हैं ये लेवल टू। लेवल थ्री फिर बता दूं, जब पूरा प्रॉफिट लॉस कंप्लीट हो जाएगा लेवल थ्री तब लेकर आऊंगा। चलिए बच्चा, गुड गुड नाइट, क्योंकि आज आखिरी बार मिल रहा हूं मैं। नमस्कार, फिर मिलते हैं, नमस्कार। हंसते रहिए, हंसाते रहिए, घर पर रहिए, सेफ रहिए। आपकी सुरक्षा आपके हाथ में, आपकी सोच में है। Thank you.